प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करता हूँ कि आप सभी कुशल होंगे और आज जो हम अध्याय पढ़ने जा रहे हैं, उसके लिए आप उत्साहित होंगे। बच्चों, आज हम सातवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय प्राणियों में पोषण पढ़ेंगे। बच्चों, सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि आप क्या जानते हैं। मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगा, आप उनके उत्तर मुझे देंगे। पादप अपना भोजन किस विधि के द्वारा बनाते हैं? सही जवाब, पादप अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण विधि द्वारा तैयार करते हैं। दूसरा प्रश्न, भोजन के घटकों के नाम बताइए। तो बच्चों, भोजन के घटक हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा इत्यादि। अगला प्रश्न, जंतु अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं? तो बच्चों, जंतु अपना भोजन प्रत्यक्ष और परोक्ष दोनों रूपों से पौधों से प्राप्त करते हैं। अब बच्चों, हम ये देखते हैं कि हम आज क्या-क्या सीखेंगे। खाद्य अंतर्ग्रहण की विभिन्न विधियाँ, मानव में पाचन, घास खाने वाले जंतुओं में पाचन, अमीबा में संभरण एवं पाचन। बच्चों, अब हम सबसे पहले खाद्य अंतर्ग्रहण की विभिन्न विधियों के बारे में जान लेते हैं। भोजन के अंतर्ग्रहण की विधि विभिन्न जीवों में भिन्न-भिन्न होती है, जैसे कि एक मधुमक्खी एवं मरमर पक्षी, जिसे हमिंग बर्ड कहते हैं, पौधों में से मकरंद को चूसते हैं। मानव एवं कुछ अन्य जंतुओं में शिशु माँ का दूध पीते हैं। अजगर जैसे सर्पवंश के प्राणी अपने शिकार को समूचा ही निगल जाते हैं। इसी तरह से कुछ जलीय प्राणी हैं जो अपने आसपास पानी में तैरते हुए खाद्य कणों को छान कर उनका भक्षण करते हैं। जैसे कि एक समुद्री जीव है जिसका नाम है स्टारफिश। स्टारफिश यानी कि तारा मछली। स्टारफिश कैल्शियम कार्बोनेट के कठोर कवच वाले जंतुओं का आहार करती है। आप देख सकते हैं कि यह सबसे पहले कवच को खोलने के बाद अपने मुंह में से धीरे-धीरे करके आमाशय को बाहर निकालती है और फिर इसके बाद जंतु के कोमल हिस्सों को धीरे-धीरे से खाने लगती है।
जब ये भोजन पूरा कर लेती है तो यह धीरे धीरे अपने अमाशय को वापस अपने शरीर में भेज देती है और आहार जो उसके शरीर में पहुँच गया, अमाशय में पहुँच गया, वह धीरे धीरे पचता रहता है। तो देखा आपने कितनी अद्भुत है इसकी अंतर्ग्रहण प्रणाली। अब आप भोजन ग्रहण करने की एक अन्य रोचक विधि का अध्ययन करेंगे। बच्चों, अब हम मानव में पाचन क्रिया के बारे में पढ़ेंगे। हम अपने मुख द्वारा भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं, इसे पचाते हैं तथा फिर इसका उपयोग करते हैं। आहार का बिना पचा भाग मल के रूप में निष्कासित किया जाता है। क्या आपने कभी यह जानने का प्रयास किया है कि शरीर के अंदर भोजन का क्या होता है? भोजन एक सतत नली से गुजरता है जो मुख गुहिका से प्रारंभ होकर गुदा तक जाती है। इस नली को विभिन्न भागों में बांट सकते हैं। मुख गुहिका, ग्रास नली या ग्रसिका, अमाशय, क्षुद्रांत्र यानी कि छोटी आंत, बृहदांत्र, बड़ी आंत जो मलाशय से जुड़ी होती है तथा अंत में मलद्वार अथवा गुदा। आओ सबसे पहले हम मुख एवं मुख गुहिका के बारे में पढ़ें। भोजन का अंतर्ग्रहण मुख द्वारा होता है। आहार को शरीर के अंदर लेने की क्रिया अंतर्ग्रहण कहलाती है। आइए हम अपने दांतों के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करते हैं। प्रत्येक दांत मसूड़ों के बीच अलग-अलग गर्तिका में धंसा रहता है। हमारे दांतों की आकृति भिन्न-भिन्न होती है और उनके कार्य भी भिन्न-भिन्न होते हैं। आइए इनके बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी प्राप्त करें। यह चार प्रकार के होते हैं: कृंतक, रदनक, अग्रचर्वणक, चर्वणक। कृंतक जो हैं वो काटने के काम आते हैं। इनकी संख्या आठ होती है, चार नीचे और चार ऊपर। रदनक का प्रयोग चीरने या फाड़ने के लिए किया जाता है। इनकी संख्या चार होती है, दो नीचे और दो ऊपर। इसके बाद चबाने के लिए जो दांत हैं वो हैं अग्रचर्वणक और चर्वणक। अग्रचर्वणकों की संख्या आठ होती है, चार नीचे और चार ऊपर। इसी प्रकार चर्वणकों की संख्या बारह होती है, छह नीचे और छह ऊपर। ये सभी दांत मिलकर भोजन को अच्छी तरह से चबाने में सहायता करते हैं।
बच्चों, साथ ही आप यह भी जान लें कि दांतों को स्वस्थ रखने के लिए रोजाना दो बार ब्रश करना चाहिए। हम दांतों की सहायता से भोजन चबाते हैं तथा यांत्रिक विधि द्वारा उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में पीस देते हैं। हमारे मुख में लाला ग्रंथि होती है जो लार को स्रावित करती है, जिसे लाला रस भी कहा जाता है। लार भोजन में मौजूद स्टार्च को चीनी में बदलती है, चीनी यानी कि शर्करा, और भोजन को नर्म बनाती है। लाला रस न केवल भोजन को मिलाता है, परंतु यह मंड को शर्करा में बदलने का कार्य भी करता है। आइए एक क्रियाकलाप करके देखते हैं। दो परखनलियां लीजिए, उन्हें ए और बी से चिन्हित कीजिए। परखनली ए में एक चम्मच उबले हुए चावल डालिए। एक चम्मच उबले हुए चावल मुंह में लेकर तीन से पाँच मिनट तक चबाइए तथा इन्हें दूसरी परखनली बी में लीजिए। इसके पश्चात दोनों परखनलियों में तीन से चार मिलीलीटर जल डालिए। अब दोनों परखनलियों में आयोडीन विलयन की दो से तीन बूंदें डालिए और उनका प्रेक्षण कीजिए। तो हमने क्या पाया? परखनली ए में आयोडीन विलयन का रंग बदलकर गहरा नीला काला हो गया, परंतु परखनली बी में इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। आयोडीन विलयन स्टार्च को टेस्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है। आयोडीन विलयन को स्टार्च में डालने पर, यानी कि मंड में डालने पर उसका रंग गहरा नीला काला हो जाता है। तो परखनली ए में ऐसा हुआ, इसका मतलब उबले हुए चावल में मंड की उपस्थिति थी, जबकि दूसरी परखनली में रंग में कोई बदलाव नहीं आता। इससे यह सिद्ध होता है कि दूसरी परखनली में मंड की उपस्थिति नहीं थी। तो हमें ज्ञात हो गया कि लाला रस मंड को शर्करा में बदल देते हैं। दूसरा भाग जीभ है। जीभ एक मांसल पेशीय अंग है जो पीछे की ओर मुख गुहिका के अधर तल से जुड़ी होती है। इसका अग्रभाग स्वतंत्र होता है और किसी भी दिशा में मुड़ सकता है। जीभ पर भिन्न-भिन्न स्वाद कलिकाएं होती हैं, जैसे कि नमकीन, कड़वा, मीठा, खट्टा आदि ज्ञात करने के लिए। भोजन नली ग्रसिका। निगला हुआ ग्रास भोजन नली अथवा ग्रसिका में जाता है। ग्रसिका गले एवं वक्ष से होती हुई जाती है। ग्रसिका की भित्ति के संकुचन से भोजन नीचे की ओर सरकता जाता है।
बच्चों, कभी-कभी आप जब जल्दी-जल्दी खाते हैं अथवा खाते समय बात करते हैं तो आपको खांसी उठती है या हिचकी आती है अथवा घुटन का अनुभव होता है। यह खाद्य कणों के श्वसन नली में प्रवेश करने के कारण होता है। श्वसन नली नासिका से आने वाली वायु को फेफड़ों तक ले जाती है। यह ग्रसिका के साथ साथ चलती है, परंतु ग्रसनी में वायु एवं भोजन मार्ग एक ही होते हैं। फिर भोजन को श्वास नली से प्रवेश करने में किस प्रकार से रोका जाता है? भोजन निगलने के समय एक मांसल रचना वाल्व का कार्य करती है, जो श्वसन नली को ढक लेती है और भोजन ग्रसनी में भेज दिया जाता है। संयोगवश यदि भोजन के कण श्वास नली में प्रवेश कर जाते हैं तो हमें घुटन होती है और हिचकी आती है या खांसी उठती है। तो बच्चों, खाना खाते समय सदैव खाना ही खाइए, बीच में बातें नहीं करनी है। अगला भाग है अमाशय। अमाशय मोटी भित्ति वाली एक थैलीनुमा संरचना है। यह चपटा एवं यू की आकृति का होता है तथा आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग है। यह एक और ग्रसिका यानी कि ग्रास नली से खाद्य पदार्थ प्राप्त करता है और दूसरी ओर क्षुद्रांत में खुलता है। अमाशय की आंतरिक सतह श्लेष्म, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा पाचक रस स्रावित करती है। श्लेष्म अमाशय के आंतरिक सतह को सुरक्षा प्रदान करती है। अम्ल अनेक ऐसे जीवाणुओं को नष्ट करता है जो भोजन के साथ वहां तक पहुंच जाते हैं। साथ ही यह माध्यम को अम्लीय बनाता है, जिससे पाचक रसों को क्रिया करने में सहायता मिलती है। पाचक रस प्रोटीन की सरल पदार्थों में विघटन करता है। अब भोजन क्षुद्रांत छोटी आंत में चला जाता है। क्षुद्रांत्र लगभग 7.5 मीटर लंबी अत्यधिक कुंडलित नली है। यह यकृत एवं अग्नाशय से स्राव प्राप्त करती है। यकृत गहरे लाल भूरे रंग की ग्रंथि होती है, जो उदर के ऊपरी भाग में दाहिनी ओर अवस्थित होती है। यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। यह पित्तरस स्रावित करती है, जो एक थैली में संग्रहित होता है, जिसे पित्ताशय कहते हैं। पित्तरस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अग्नाशय। अग्नाशय हल्के पीले रंग की बड़ी ग्रंथि है, जो अमाशय के ठीक नीचे स्थित होती है। अग्नाशयिक रस कार्बोहाइड्रेट्स एवं प्रोटीन पर क्रिया करता है तथा इनको उनके सरल रूप में परिवर्तित कर देता है। आंशिक रूप से पचा भोजन अब क्षुद्रांत्र के निचले भाग में पहुंचता है, जहां आंत्र रस पाचन क्रिया को पूर्ण कर देता है।
क्षुद्रांत में अवशोषण। पचा हुआ भोजन अवशोषित होकर क्षुद्रांत्र की भित्ति में स्थिर रुधिर वाहिकाओं में चला जाता है। इस प्रक्रम को अवशोषण कहते हैं। क्षुद्रांत्र की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएँ होती हैं, जिन्हें दीर्घरोम अथवा रसांकुर कहते हैं। दीर्घरोम पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु तल क्षेत्र बढ़ा देते हैं। अवशोषित पदार्थों का स्थानांतरण रुधिर वाहिकाओं द्वारा शरीर के विभिन्न भागों तक होता है, जहां उनका उपयोग जटिल पदार्थों को बनाने में किया जाता है। इस प्रक्रम को स्वांगीकरण कहते हैं। तो बच्चों, हमने यहाँ पाया कि पोषण एक जटिल प्रक्रम है, जिसमें कि अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण एवं निष्कासन जैसी प्रक्रियाएँ शामिल हैं। भोजन का वह भाग जिसका पाचन नहीं हो पाता अथवा अवशोषण नहीं होता, बृहदांत्र में भेज दिया जाता है। अब हम बात करेंगे बृहदांत्र की। बृहदांत क्षुद्रांत की अपेक्षा चौड़ी एवं छोटी होती है। यह लगभग 1.5 मीटर लंबी होती है। इसका मुख्य कार्य जल एवं कुछ लवणों का अवशोषण करना है। बचा हुआ अपचित पदार्थ मलाशय में चला जाता है तथा अर्ध ठोस मल के रूप में रहता है। समय समय पर गुदा द्वार यह मल बाहर निकाल देता है। इसे निष्कासन कहते हैं। बच्चों, अब हम घास खाने वाले जंतुओं के पाचन के बारे में जानेंगे। क्या आपने गाय, भैंस या घास खाने वाले शाकाहारी जंतुओं को देखा है? वे उस समय भी लगातार जुगाली करते हैं जब वे खाना न खा रहे हों। वास्तव में वे पहले घास को जल्दी जल्दी निगलकर आमाशय के एक भाग में भंडारित कर लेते हैं। यह भाग रूमेन यानी कि प्रथम आमाशय कहलाता है। रूमिनेंट में आमाशय चार भागों में बटा होता है। रूमेन में भोजन का आंशिक पाचन होता है, जिसे जुगाल कड कहते हैं, परंतु बाद में जंतु इसको छोटे पिंडकों के रूप में पुनः मुंह में ले आते हैं तथा उसे चबाते रहते हैं। इस प्रक्रम को रोमंथन यानी जुगाली करना कहते हैं तथा ऐसे जंतु रूमिनेंट या रोमंथी कहलाते हैं। घास में सेलुलोज की प्रचुरता होती है, जो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। किसी रूमिनेंट अथवा रोमंथी पशु, हिरण आदि के रूमेन में सेलुलोज का पाचन करने वाले जीवाणु पाए जाते हैं। बहुत से जंतु एवं मानव सेलुलोज का पाचन नहीं कर पाते। इनमें क्षुद्रांत एवं बृहदांत्र के बीच एक थैलीनुमा बड़ी संरचना होती है, जिसे अंधनाल कहते हैं। भोजन के सेलुलोज का पाचन यहाँ पर कुछ जीवाणुओं द्वारा किया जाता है।
यह मनुष्य के आहार नाल में अनुपस्थित होते हैं। तो बच्चों, आपने अभी उन जंतुओं के विषय में जाना जिनमें पाचन तंत्र पाया जाता है, परंतु आप जानकर हैरान होंगे कि ऐसे बहुत से सूक्ष्म प्राणी हैं जिनमें न तो मुख होता है और न ही कोई भी पाचन तंत्र। तो फिर जानने वाली बात यह है कि ये भोजन का अंतर्ग्रहण किस प्रकार से भोजन का अंतर्ग्रहण कर पाते होंगे और किस प्रकार से इनमें पाचन होता होगा। चलो बच्चों, अब हम अमीबा में संभरण एवं पाचन के बारे में जानेंगे। अमीबा जलाशयों में पाए जाने वाला एक कोशिकीय जीव है। यह निरंतर अपनी आकृति एवं स्थिति बदलता रहता है। यह एक अथवा अधिक अंगुली के समान प्रवर्ध निकालता रहता है, जिन्हें पादाभ अर्थात कृत्रिम पांव कहते हैं, जो इन्हें गति देने एवं भोजन पकड़ने में सहायता करते हैं। जब इसे भोजन का आभास होता है तो यह खाद्य कण के चारों ओर पादाभ विकसित करके उसे निगल लेता है। खाद्य पदार्थ उसकी खाद्यधानी में फंस जाते हैं। खाद्यधानी में ही पाचक रस स्रावित होते हैं। ये खाद्य पदार्थ पर क्रिया करके उन्हें सरल पदार्थों में बदल देते हैं। बिना पचा हुआ अपशिष्ट खाद्यधानी के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। चलो बच्चों, अब हम एक बार पूरे अध्याय को दोहराते हैं। जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में टूटने की प्रक्रिया प्रक्रम को पाचन कहते हैं। अग्नाशयिक रस कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन प्रक्रिया करते हैं। घास खाने वाले जंतुओं को रूमिनेंट कहा जाता है। अमीबा अपना भोजन कृत्रिम पांव द्वारा ग्रहण करता है। सतत नली के भिन्न भिन्न भाग, मुख गुहिका, ग्रास नली यानी कि ग्रसिका, अमाशय, क्षुद्रांत्र यानी छोटी आंत, बृहद्रांत्र यानी बड़ी आंत, मलद्वार अथवा गुदा। अब बच्चों, मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगा। अलग अलग जीवों में भोजन अंतर्ग्रहण की विधियां अलग अलग होती हैं। बच्चों बताइए, ये कथन सही है या गलत? तो सही उत्तर है सही। ये कथन सही है। आमाशय में तेजाब डैश को नष्ट करता है। तो सही उत्तर है जीवाणुओं को। बच्चों, कौन सा रस है जो प्रोटीन को अमाइनो एसिड में परिवर्तित करता है? तो इसका उत्तर है अग्न्याशयिक। अगला प्रश्न, क्षुद्रांत्र की आंतरिक भित्ति पर अंगुली जैसी संरचनाओं को क्या कहते हैं? उत्तर है रसांकुर।
आइए हम आगे की प्रक्रिया को समझते हैं। तो बच्चों, अब अगला प्रश्न, आहार नाल के कौन से भाग द्वारा निम्न क्रियाएं संपादित होती हैं? सबसे पहला, पचे हुए भोजन का अवशोषण। दूसरा, भोजन को चबाना। तीसरा, जीवाणु नष्ट करना। चौथा, भोजन का संपूर्ण पाचन। पांचवा, मल का निर्माण। पचे भोजन का अवशोषण, इसका उत्तर है क्षुद्रांत। भोजन को चबाना मुंह गुहिका। जीवाणु नष्ट करना अमाशय। भोजन का संपूर्ण पाचन क्षुद्रांत्र। मल का निर्माण बृहदांत्र। बच्चों, अगला प्रश्न है, वसा का पूर्ण रूपेण पाचन किस अंग में होता है? इसका उत्तर है क्षुद्रांत्र। अगला प्रश्न, जल का अवशोषण मुख्यतः जिस अंग द्वारा होता है वह है बृहदांत्र। अब आपको एक चित्र दिखाया गया है जिसमें मानव पाचन तंत्र दिखाया गया है। जिन भागों को लेबल किया जाना है उनके नाम बताइए। सबसे पहले यहाँ पर लेबल किया गया है अमाशय को, उसके बाद यहाँ लेबल किया गया है क्षुद्रांत्र को और तत्पश्चात बृहदांत्र को। बच्चों, इसके साथ हमारा यह अध्याय प्राणियों में पोषण समाप्त होता है। आशा करता हूं कि आपने इसे ध्यानपूर्वक सुना होगा और समझा होगा। तो बच्चों, इसे एक बार फिर से दोहराइए और आशा करता हूं कि आप तंदुरुस्त रहेंगे, पढ़ते रहेंगे और बढ़ते रहेंगे। धन्यवाद बच्चों।